हे college teens, आज हम BEGC 132 के first block plurality and culture diversity का फोर्थ यूनिट BAUL GAAN AKA MAHADEVI and MEERABAI को कवर करेंगे। तो let's get started.
सो, तो यहाँ पे जो स्ट्रक्चर है इस चैप्टर में, इसका फर्स्ट पार्ट जो ये वीडियो लेक्चर, उसमें हम तीन टॉपिक को कवर करेंगे, objectives, introduction and Indian religious poetry को, ठीक है। एंड फिर धीरे धीरे जैसे जैसे वीडियो नेक्स्ट आते जाएगा नेक्स्ट पार्ट का, उसमें हम नेक्स्ट टॉपिक को कवर करते जाएंगे। ओके, सो नाउ तो देखो ऑब्जेक्टिव क्या है इस चैप्टर का। ऑब्जेक्टिव ये है कि सबसे पहले तो हम Indian religious poetry मूवमेंट को जानेंगे इस चैप्टर के थ्रू, जो कि Indian religious poetry movement चल रहा था भक्ति मूवमेंट एंड sufimovement के साथ साथ, या बोला जाए उसी में, तो उस चीज़ को जानेंगे। सेकेंड क्या है, हम जो इंडियन भक्ति मूवमेंट में बॉल सिंगर्स का जो कंट्रीब्यूशन था, देखो जैसे कि हम इस चैप्टर में आगे देखेंगे, बॉल सिंगर्स एक ऐसे सिंगर्स थे जो कि क्रिटिसाइज करते थे जितने भी अपर क्लास का जो रिचुअल्स होता था, कस्टम्स होता था, है ना, उसके रीति रिवाज को क्रिटिसाइज करते थे। एंड ये आपका भक्ति मूवमेंट एंड sufimovement दोनों के गानों को, दोनों के पोइट्री को समर्थन करता था। It means दोनों के पोइट्री को लेके चलता था, दोनों की पोइट्रीज ये गाते थे एंड अपनी भक्ति, अपना जो वर्शिप होता था, ये जो पूजा करते थे वो अपने सिंगर से ही करते थे, मतलब सिंगिंग से ही, गाते गाते ही करते थे, ठीक है। ये सारी चीज़ें हम देखेंगे इनके बारे में आगे। थर्ड टॉपिक क्या है कि हम BAUL GAAN के फोक सॉन्ग को समझेंगे जो कि रविन्द्रनाथ टैगोर के द्वारा ट्रांसलेट किया गया था, ठीक है। फोर्थ क्या है, हम AKA MAHADEVI के बारे में समझेंगे जो कि एक कन्नड़ सेंट पोएट है एंड जो उनकी पोएम है वकाना, उसको एनालिसिस करेंगे, उसको देखेंगे। फिफ्थ पॉइंट क्या है, हम MEERABAI को समझेंगे, उनके बारे में जानेंगे एंड जो उनका भजन था मेरे तो गिरधर गोपाल, है ना, दूसरा ना कोई, उसके बारे में जानेंगे, उसकी एनालिसिस देखेंगे। नाउ तो इंट्रोडक्शन यहाँ पे देखते हैं। इंट्रोडक्शन क्या है, इस चैप्टर में हमें तीन डिवोशनल सॉन्ग का सैंपल दिया गया है, ठीक है। मिडावल Indian poetry के तीन डिवोशनल सॉन्ग का सैंपल दिया गया है, एक बंगाल से, एक कर्नाटक से एंड तीसरा क्या है, राजस्थान से। बंगाल से BAUL GAAN के द्वारा जो कि बंगाली फोक पोइट्री है, एंड कर्नाटक से वकाना जो कि AKA MAHADEVI की पोइट्री है, एंड MEERABAI के थ्रू भजन जो कि राजस्थान की तरफ से हमें दिया जा गया इस चैप्टर में, हम उसको पढ़ेंगे। ओके, तो ये जो चैप्टर है, ठीक है, ये जो पार्ट फोर है, unit 4 है, ये एक्चुअली यूनिट थर्ड का ही पार्ट है, यूनिट थर्ड का ही बचा हुआ चैप्टर है जो कि हम यूनिट थर्ड में कवर कर लिए थे। भक्ति एंड sufimovement को हमने देख लिया था, हमने बुले शाह को देख लिया था, उसकी पोएम के एनालिसिस हमने कर ली थी। एंड अब हम इस चैप्टर में और इंडियन, तीन और इंडियन सिंगर्स की एनालिसिस को देखेंगे, उनकी पोएम्स को देखेंगे, उनकी एनालिसिस करेंगे।
ओके, तो देखो यहाँ पे हम एक चीज़ और देखेंगे कि किस तरीके से ये जो इंडियन भक्ति सिंगर्स थे, यहाँ पे इस चैप्टर में हम तीन इंडियन भक्ति सिंगर्स को देखेंगे। हम ये भी देखेंगे कि किस तरीके से जो उनकी फीलिंग थी, उनकी जो इंटरनल फीलिंग थी, है ना, भगवान के साथ मर्ज करने वाली, भगवान के साथ मिलने वाली, एक रिलेशनशिप बिल्ड करने वाली, वो किस तरीके से एक जैसे से एक जैसी थी, किस तरीके से सेम थी। जबकि तीनों पोएट्स जो थे वो इंडियन सब कंटिनेंट के डिफरेंट डिफरेंट रीजन से बिलोंग करते हैं, डिफरेंट डिफरेंट अलग अलग रीजन से बिलोंग करते हैं। ना यहाँ पे हमारा फर्स्ट टॉपिक है indianreligiouspoetry। ठीक है, तो देखो हमने यूनिट थ्री में देखा था कि किस तरीके से जो भक्ति मूवमेंट था वो एक पैन इंडिया मूवमेंट बन गया था। पैन इंडिया मूवमेंट मतलब एक ऐसा मूवमेंट जो ऑल ओवर इंडिया में फ्लरिश कर चुका था, जो ऑल ओवर इंडिया में प्रेजेंट होता। ठीक है, एक ऐसा मूवमेंट बन गया था जो कि ऑल ओवर इंडिया में फैल चुका था, हर जगह पे, नॉर्थ से लेकर साउथ तक, ईस्ट से लेकर वेस्ट तक, हर जगह पे इंडिया के हर पार्ट में ये मूवमेंट चल रहा था, भक्ति मूवमेंट चल रहा था। तो एक तरीके से ये जो भक्ति मूवमेंट था वो पैन इंडिया मूवमेंट बन गया था। ये जो भक्ति मूवमेंट था ये एक्चुअली एट्थ सेंचुरी में स्टार्ट हुआ था साउथ इंडिया में, जो सदर्न पार्ट था इंडिया का, ये वहाँ से स्टार्ट हुआ था एंड ये धीरे धीरे करके नॉर्थ तक फ्लरिश्ड हो गया, नॉर्थ तक स्प्रेड हो गया, वहाँ तक फैल गया एंड ये ईस्ट एंड वेस्ट तक भी फैल गया था थर्टीन्थ एंड सेवनटीन्थ सेंचुरी तक। हमने ये भी देखा था कि किस तरीके से जो डिवोशनल पोइट्री थी, है ना, भक्ति में, भक्ति मूवमेंट में, sufimovement में, दोनों में डिवोशनल पोइट्री थी। वो जो भक्ति से रिलेटेड जो भी पोइट्री थी वो सारी जो पोइट्री थी वो ये भक्ति मूवमेंट एंड sufimovement को एक दूसरे के करीब ले आई थी, है ना। हमने देखा था कि धीरे धीरे करके जो भक्ति मूवमेंट के लोग थे, जो sufimovement के लोग थे, वो एक ही हो गए थे। वो दोनों लोग एक तरीके से एक साथ भगवान को याद करते थे, भगवान से लीन होने की कोशिश करते थे, भगवान के साथ रिलेशन बिल्डअप करने की कोशिश करते थे। वो दोनों एक ही प्रिंसिपल को फॉलो कर रहे थे। हमने ये चीज़ देखा था एंड हमने ये भी देखा था कि किस तरीके से जो सूफी पोइट्री थी वो मेडाइवल पीरियड से लेकर के मॉडर्न टाइम तक एग्जिस्ट कर रहा है। हमने देखा था बहुत सारे जो बुल्ले शाह के पोएम्स थे, बहुत सारे जो अभी भी ऐसे सिंगर्स प्रेजेंट है, अभी भी ऐसे सिंगर्स हैं इंडिया में, जैसे अबीदा प्रवीण, है ना, पाकिस्तानी सूफी सिंगर है, वो अभी भी प्रेजेंट है। मॉडर्न टाइम्स में भी वो भक्ति पोइट्री, भक्ति सॉन्ग्स, सॉरी सूफी पोइट्री, सूफी सॉन्ग्स अभी भी बनाती है, अभी भी लोग उनके गाने सुनते हैं। तो किस तरीके से जो सूफी पोइट्री थी वो मॉडर्न टाइम में भी प्रेजेंट है, जो मेडाइवल टाइम में एग्जिस्ट करती थी। ठीक है, हमने ये सारी चीज़ें देखा था। सो, और क्या चीज़ था, ये जो मिडाइवल पीरियड था जहाँ पे जो religious poetry थी वो बहुत सारी निकल रही थी, बहुत सारी बन रही थी, बहुत सारी फ्लरिश्ड हो रही थी इंडिया के हर पार्ट में। ठीक है, ये जो टाइम पीरियड था ये टाइम पीरियड डिवोशनल के साथ साथ रिफॉर्मेटरी भी था। इट मीन्स इस टाइम पीरियड में लोग अपनी भक्ति तो दिखा रहे थे, लोग अपने अंदर की भावनाएँ पेश कर रहे थे, साथ साथ एक रिफॉर्म भी हो रहा था पूरी सोसाइटी में। जैसा कि हमने देखा था ये जो भक्ति मूवमेंट था, ये जो sufimovement था, ये एक तरीके से प्रोटेस्ट था, है ना। जो भी अपर क्लास के लोग थे उसके अगेंस्ट प्रोटेस्ट था लोअर क्लास के लोगों के द्वारा। जितने भी लोअर क्लास के लोग थे वो अपने हक की लड़ाई के लिए आगे आए थे
उनको बहुत तरीके से प्रताड़ित किया जा रहा था, उनको बहुत तरीके से सोसाइटी से पीछे ढकेला जा रहा था, उनको बहुत तरीके से हर चीज़ों से हटा के रखा जा रहा था। तो ये सारी जो प्रोटेस्ट थी ये उन लोगों के कारण स्टार्ट हुई थी, ये उन लोगों ने स्टार्ट किया था अपने हक के लिए। उन लोगों ने अपने लिए अपने भगवान को याद करना स्टार्ट किया एंड वो सारे रिचुअल्स को भूल गए, सारे रिचुअल्स को ख़त्म कर दिए जो भी रिचुअल्स अपर क्लास के जो लोग थे वो उन पे थोपा करते थे। तो एक तरीके से रिफॉर्म हो रही थी सोसाइटी, सोसाइटी में डेवलपमेंट आ रहा था, नया नया रिफॉर्मेशन हो रहा था, लोग बदल रहे थे, ठीक है ना, अपलिफ्टमेंट हो रहा था सोसाइटी का। इस तरीके से भी ये जो पीरियड था ये फ्लरिश्ड हो रहा था। डिवोशनल के साथ साथ एक तरीके से रिफॉर्मेटरी पीरियड भी ये बन चुका था, ठीक है। इस समय जो इंडियन रिलीजियस, इंडियन का जो सब कंटिनेंट था, जो इंडियन सब कंटिनेंट था, वहाँ पे बहुत सारे religious poetry इंडिविजुअल पोइट्स के द्वारा गाए जाते थे। एंड इन सब पोइट्रीज में हमें क्या देखने को मिलता था, पोएट का पर्सनल लव, जो उसके अंदर का लव था अपने भगवान के लिए। हर पोएम में एक ही चीज़ पे फोकस किया जाता था, भगवान के लिए प्यार, भगवान के लिए डिवोशन। वो जो एक डिवोशन आती थी अंदर से, एक फीलिंग आती है कि भगवान के साथ हमें मिलना है, हमें एक कनेक्शन बनाना है, हमें एक रिलेशनशिप बिल्डअप करना है भगवान के साथ, ये सारी चीज़ें हमें देखने को मिलती थी सारे पोएम्स में आपके religious poetry of medieval period के टाइम में। जितनी भी मेडावल पीरियड में भक्ति पी-, अ, भक्ति मूवमेंट में, sufimovement में जितनी भी पोइट्रीज बनी, जितनी भी आपके सूफी पोइट्रीज बनी, भक्ति पोइट्रीज बनी, ये सारी पोइट्रीज हमें एक ही चीज़ तो दिखाती थी, एक ही प्रिंसिपल पे ये सारी पोइट्रीज बनती थी कि भगवान की तरफ प्यार दिखाना है, किस तरीके से हम भगवान के साथ कनेक्शन बना सकते हैं। बहुत सारे, बहुत सारे पोइट इस समय फ्लरिश्ड हुए थे, बहुत सारे, कबीर दास, रविदास, आपका MEERABAI, AKA MAHADEVI, बुल्ले शाह, बहुत सारे पोइट। एंड इसी तरीके से हम इस चैप्टर में भी और तीन पोइट्स के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। ये जो भी पोएम्स थे इस समय के मेडावल पीरियड के, इसमें पूरा लव एंड पूरा सरेंडर दिखाता था भगवान के लिए। मतलब जो डिवाइन पावर थी, जो भगवान था, हम अपने आप को उसको सौंप दिए हैं टोटली, हम अपने आप को उसको समर्पित कर दिए हैं टोटली, समझ रहे हो। ये सारी चीज़ें उस समय के पोएम में हमें देखने को मिलती थी। अब देखो एक चीज़ और, ये जो भक्ति पोएट्स थे ये डिफरेंट रीजन्स में डिफरेंट लैंग्वेजेस में लिखे जाते थे। अगर आपको पता है, पता ही होगा, बेसिकली एकदम छोटा सा स-, उम, इंफॉर्मेशन है कि ये जो इंडिया है, है ना, हमारे जो इंडियन सब कंटिनेंट है, आज भी ये बहुत ज़्यादा डाइवर्स कंट्री है, ठीक है, बहुत ज़्यादा डाइवर्स कंट्री है। इंडिया में बहुत सारे लैंग्वेज है, बहुत सारे कल्चर है, बहुत सारे कस्टम है, बहुत तरीके के लोग हैं, बहुत तरीके का डिफरेंट पर्सपेक्टिव है। हर तरीके के लोग आपके इंडिया में प्रेजेंट हैं, हर रिलीजन के लोग आपके इंडिया में प्रेजेंट हैं आज के डेट में भी। एंड ये उस समय मिडाइवल पीरियड के टाइम में भी ये चीज़ था, उस समय भी इंडिया एक डाइवर्स कंट्री थी, उस समय भी इंडिया में डिफरेंट रिलीजन के लोग एग्जिस्ट कर रहे थे, उस समय भी इंडिया में डिफरेंट कस्टम्स थे, डिफरेंट कल्चर्स थे, डिफरेंट पर्सपेक्टिव था, लोगों की डिफरेंट भावनाएँ थी। उस समय भी इंडिया में ये सारा जो डाइवर्स था ये प्रेजेंट था। उस समय भी इंडियन सब कंटिनेंट में डिफरेंट लैंग्वेजेस एग्जिस्ट करते थे, लोग डिफरेंट रीजन में पूरे हो-, होल ऑल ओवर इंडिया में बहुत सारे रीजन थे, हर रीजन में हर तरीके का लैंग्वेज बोला जाता था। एंड चूंकि भक्ति मूवमेंट एक पैन इंडिया मूवमेंट बन गया था, ये भक्ति मूवमेंट ऑल ओवर इंडिया में फ्लरिश कर गया था। अब देखो हर रीजन में हर तरीके का लैंग्वेज, एंड चूंकि पूरे ऑल ओवर इंडिया में भक्ति मूवमेंट फ्लरिश कर गया था, मतलब सारे रीजन में भक्ति मूवमेंट फैल गया था, सारे रीजन में भक्ति मूवमेंट को लोग फॉलो कर रहे थे। अब देखो ये चीज़ था कि जितने भी लोग थे ऑल ओवर इंडिया में, जितने भी रीजन के लोग थे, वो सारे एक ही लैंग्वेज को तो नहीं फॉलो करते थे ना। इतना बड़ा कंट्री है, इतने सारे रीजन है, इतने सारे कल्चर, इतने सारे कस्टम है, तो डिफरेंट डिफरेंट लैंग्वेजेस भी थे। एंड इसी डिफरेंट डिफरेंट लैंग्वेजेस में बहुत सारे पोएम्स, बहुत सारी पोइट्रीज लिखी गई, बहुत सारी डिवोशनल पोइट्रीज लिखी गई आपके इंडियन सब कंटिनेंट में। धीरे धीरे एक डेवलपमेंट हुआ पोइट्रीज में, इंडियन सब कंटिनेंट में एक पोइट्रीज में डेवलपमेंट हुआ जो कि इंडियन लैंग्वेजेस की पोइट्री थी। आपका जो इंडिया बन गया था वो एक यूनिक मल्टीलिंगुअल बन गया था, एक यूनिक मल्टीलिंगुअल कंट्री बन गया था जहाँ पे बहुत सारे, बहुत सारे डिफरेंट लैंग्वेजेस बोले जाते हैं, जहाँ पे बहुत सारे डिफरेंट लैंग्वेजेस में आपका जो पोएम था वो फ्लरिश्ड हो रहा था, आपका पोएम एग्जिस्ट कर रहा था, पोइट्रीज गाई जा रही थी, पोइट्रीज एग्जिस्ट कर रही थी। एंड चूंकि ये सारी पोइट्रीज आपकी इंडिया की थी, इंडियन कल्चर से बिलोंग करती थी, तो इसमें आपको इंडियन कल्चर का झलक दिखता था, इसमें आपको इंडियन लिटरेचर की झलक दिखती थी। एंड ये चीज़ एंशियंट टाइम से देखी जा रही है, ठीक है। ये सारी चीज़ें हैं। देखो इस यूनिट में हम एक बंगाली पोएम को देखेंगे, एक कन्नड़ पोएम को देखेंगे, एक तमिल पोएम को देखेंगे। इस चीज़ से हम क्या समझेंगे, हम समझेंगे जो ग्रोथ ऑफ लिटरेचर था इंडियन लैंग्वेजेस में एंड जो भक्ति मूवमेंट के सेंट पोएट थे उनका कंपोजिशन देखेंगे, किस तरीके से सब पोएट एक जैसे ही थे, भले वो डिफरेंट रीजन से बिलोंग करते थे, भले वो डिफरेंट कल्चर से डिफरेंट कस्टम फॉलो करते थे, बट जो उनका प्रिंसिपल था, जो मोटो था, जिस पे वो चल रहे थे, वो तो एक ही था ना। उनके लैंग्वेजेस अलग थे बट उनकी फीलिंग एक थी। ये सारी चीज़ें हम देखेंगे। हम ये भी देखेंगे किस तरीके से ये जो सॉन्ग्स थे पहले ओरली, आ, फ्लरिश किए जा रहे थे, ओरल ट्रेडिशन में थे, मतलब एक दूसरे के, मतलब मैं बोला तो कोई दूसरा सुना, मतलब बोल चाल की भाषा में बोल से ये सारे सॉन्ग्स एक दूसरे तक पहुंचते थे। धीरे धीरे क्या किया गया, इसको लिखना भी स्टार्ट कर दिया गया है एंड आज के डेट में ये सारे रिटर्न डॉक्यूमेंट्स में भी प्रेजेंट है। ओके सो गाइज यहाँ पे एक्टिविटी वन है जहाँ पे क्वेश्चन है what do you think are the main characteristics of Indian religious poetry. Indian religious poetries का मेन कैरेक्टरिस्टिक क्या हो सकता है, क्या क्या उसके मेन कैरेक्टरिस्टिक हो सकते हैं। सबसे पहले तो ये डिवोशनल पोइट्री थी। जो भी Indian religious poetry थी वो क्या थी, डिवोशनल थी, भक्ति से रिलेटेड थी, लोगों के इमोशन से रिलेटेड थी, फीलिंग से रिलेटेड थी। सेकेंडली रिफॉर्मेटरी थी। इसके आने के कारण जो सोसाइटी थी उसमें चेंजेस आना स्टार्ट हुआ, लोग अपने हक के लिए लड़ने लगे, है ना, एक रिफॉर्म की तरह सोसाइटी उभरने लगी थी। थर्डली क्या था, मल्टीलिंगुअल था, बहुत सारे लैंग्वेजेस थे बट फिर भी इसमें एक यूनिक इंडियन कल्चर दिखता था हमें सब में, ठीक है।
नाउ अगर ये चीज़ देखोगे तो ये जो डिवोशनल पोइट्री है जो हम मिडावल पीरियड में देख रहे हैं, भक्ति मूवमेंट में, sufimovement में, ये जो डिवोशनल पोइट्री है इसकी हिस्ट्री एक्चुअली एंशिएंट टाइम से प्रेजेंट है। जो एंशिएंट टाइम में हमारे पास वेदास थे, स्पेशली ऋग वेदास, उसमें बहुत सारे हिम्स थे। हिम्स मतलब बहुत सारे जो संगीत होते हैं ना, गीत होते हैं जो हम भगवान के लिए गाते हैं, भजन, जिसको भजन बोला जाता है, बहुत सारे भजन ऑलरेडी प्रेजेंट थे, श्लोक के फॉर्म में, लिरिकल पोइट्रीज के फॉर्म में ऑलरेडी प्रेजेंट थे। तो सोचो इसकी हिस्ट्री एंशिएंट टाइम से है, करीबन 1209 से 900 बीसी से ये सारे जो भजन है, ये सारे जो सॉन्ग्स है, ये सारे जो, अ, हिम्स है, ये आपके प्रेजेंट है, ये आपके कंपोज किए जा रहे हैं, है ना, सॉन्ग के, सॉन्ग के फॉर्म में, श्लोक के फॉर्म में, प्रेयर के फॉर्म में। एंड इवन ये आज भी कंपोज किया जा रहा है। हम आज भी भजन सुनते हैं, अगर किसी मंदिर में चले गए या फिर अगर हम घर में भी भजन सुनते हैं तो वो सब क्या है, वो सब वही पुरानी चीज़ है, लेकिन उसको नए फॉर्म में प्रेजेंट किया जा रहा है। बहुत सारे भजन, बहुत सारे श्लोक, आज भी हम श्लोक सुनते हैं संस्कृत के, हिंदी के, है ना, ये सारी चीज़ें वही हैं। अब देखो इसका एक मेजर फॉर्म क्या है कि भक्ति मूवमेंट के आने से, भक्ति मूवमेंट के आने से ये जितनी भी भजन थे इसका बहुत ज़्यादा फ्लरिश्ड हुआ। ये जो जितनी भजन थे ये बहुत लंबे समय से, बहुत लंबे तरीके से ये डेवलप होना स्टार्ट हो गया, एक लार्ज नंबर में ये उभरने स्टार्ट हो गया। डिवोशनल हेम के तौर पे, सॉन्ग्स के तौर पे, जो भी भगवान के लिए गाया जाता था, भगवान के लिए गाया जाता था, उनकी याद में, उनके व्याख्या में जो सॉन्ग्स गाए जाते थे, जो भी भजन गाए जाते थे, वो एक लार्ज नंबर में बढ़ चढ़ कर के निकले, डेवलप हुए। एंड एक तरीके से जो पोइट की फीलिंग थी, बहुत सारे जो पोइट्स थे भक्ति मूवमेंट के, उनकी भी फीलिंग बन करके बहुत सारे जो पोइट्रीज थी, सॉन्ग्स थे, ये सब भी निकलना चालू हुए, उभरना चालू हुए। ठीक है ना, हम लोग जो देखे थे, जो पोइट अपनी फीलिंग जाहिर करता था अपने भगवान के लिए, किस तरीके से वो भगवान के साथ एक कनेक्शन बनाना चाहता है, मर्ज करना चाहता है खुद को भगवान के साथ, आत्मा का परमात्मा से मिलना, ये वाली जो फीलिंग थी, ये वाला जो हैप्पीनेस था, वो अपनी कविता में डालता था, पोएम में डालता था, पोइट्रीज में डालता था। एंड ये सारी चीज़ें भक्ति मूवमेंट में बहुत ज़ोरों शोरों से, एकदम बहुत तड़कते भड़कते के साथ डेवलप होना स्टार्ट हुई। तो बोल सकते हो कि ये जो डिवोशनल पोइट्री जो एंशिएंट टाइम से प्रेजेंट थी, उसको एक आग मिल गई, वो बहुत ही अच्छे तरीके से, बहुत ही कड़क तरीके से पूरे इंडियन सब कंटिनेंट में फैल गया था भक्ति मूवमेंट के टाइम में, मिडावल पीरियड के टाइम में। ठीक है, हम देखें तो जो मेनली जो प्रेयर्स गाए जाते हैं, जो मेनली जो सॉन्ग्स हैं, पोइट्रीज है, वो आपके चार फॉर्म ऑफ गॉड में है। ठीक है, एक तो शिवा भगवान के लिए, जो शिव भगवान है मेनली महेश जिसको बोलते हैं शिव भगवान। दूसरे कौन है, विष्णु भगवान, ठीक है, उनके लिए गाए जाते हैं। तीसरे कौन है, कृष्णा, एंड चौथे कौन है, देवी। देवी में आपकी गॉडेस आ जाती है, है ना, गॉडेस पार्वती जी, दुर्गा जी, जो भी गॉडेस है जिसमें देवी स्वरूप शक्ति को माना जाता है, ठीक है, वो आपकी देवी आ गई। तो चार फॉर्म में, चार तरीके में ये सारे जो पोएम्स, ये सारे जो पोइट्रीज है, इसको कंपोज किया जा रहा है, प्रेज किया जा रहा है, बनाया जा रहा है, ठीक है। ये चार तरीके से पूजा करने के लिए, एक्चुअली ये चार तरीके से वो पूजा करे जो भी इंसान है, है ना। जैसे मैं ही हूँ, मैं ही अगर कोई पोइट्रीज निकाल रहा हूँ तो अपने किसी भगवान के लिए, स्पेशली ये चार भगवान के लिए ही लोग क्या करते थे, पोइट्रीज गाते थे, ठीक है। अगर देखो तो हिंदुइज्म में चार सेक्ट है, ठीक है, चार तरीके से लोग पूजते हैं। एक तो आपका हो गया शैविज्म, ठीक है, एक वैष्णविज्म, एक आपका हो गया शक्तिज्म एंड समर्थिज्म। शैविज्म में शिव भगवान को, वैष्णविज्म में आपका विष्णु भगवान को, शक्तिज्म में आपकी गॉडेस को, जो भी देवी है हमारी देवी शक्ति रूप जो भी है उनको, एंड समर्थिज्म में जो भी हमारे वेद है, लिटरेचर, ठीक है, जो भी ज्ञान है उसको हम पूछते हैं। तो इस तरीके से लोग आप भगवान को पूछते थे, उनसे प्यार करते थे, उनके लिए जो अपना लव था वो दिखाते थे। एंड इन्हीं चारों भगवान के लिए या फिर बोला जाए इन्हीं चारों फॉर्म ऑफ गॉड के लिए बहुत सारे जो पोएम होते थे, बहुत सारे पोइट्रीज होती थी, वो कंपोज की जाती थी। ओके, इवन इस जो चैप्टर है यहाँ पे हम तीन पोइट्स के बारे में पढ़ेंगे। एंड ये तीन पोइट्स में से एक पोइट कौन है हमारा, डिवोटी ऑफ शिव भगवान है, वो शिव भगवान का भक्त है। एक पोइट कौन है हमारा, वो कृष्णा भगवान का है। एंड एक पोइट कौन है, वो सुप्रीम लॉर्ड का है। ओके, इट मीन्स जो ब्रह्म है, जिन्होंने पूरी दुनिया बनाई, ठीक है, उनका हमने या मतलब इस चैप्टर में दो फीमेल पोइट्स के बारे में बताया जा रहा है, वो भी हम इस चैप्टर में देखेंगे। एंड एक ग्रुप ऑफ सिंगर्स भी है जो कि एज अ सैम्पल है indianreligiouspoetry के, वो भी हम देखेंगे। अब देखो साउथ इंडिया में जो अर्ली मेडावल पीरियड का टाइम था, इट मीन्स आपका सिक्स्थ से लेकर के एट्थ सेंचुरी का, करीबन उसमें 63 शैवास पोइट्स आए, 63 करीबन उसमें 63 शैवास पोइट, इट मीन्स जो नयनार्स थे, है ना, जो शिव भगवान को पूजते थे, शिव भगवान के जो भक्त थे वो थे। देखो दो तरीके के लोग थे, एक तो नयनार्स और एक थे अलवार्स। अलवार्स जो विष्णु भगवान को पूजते थे, ठीक है ना, ऐसे ही पोइट्स थे, एटलीस्ट 12 पोइट्स थे यहाँ पे साउथ के टाइम में, उस समय जब भक्ति मूवमेंट फ्लरिश्ड होना स्टार्ट हुआ था साउथ से, ठीक है। कितने थे, 63 आपके शैवास पोइट थे जो कि नयनार्स को फॉलो करते थे, शैविज्म को फॉलो करते थे, शिव भगवान को पूजते थे। एंड आपके 12 वैष्णव पोइट्स थे जो कि अलवार्स को फॉलो करते थे, है ना, विष्णु भगवान को पूजते थे, ठीक है। तो ये जो भी पोइट्स थे, ये जो भी भक्त थे, है ना, ये अपनी भक्ति से, अपने हिम से, जो भी इनकी पोइट्रीज होती थी, संगीत होते थे, जो भी इनके भजन होते थे, ये इसके थ्रू क्या करते थे, जो आम लोग थे, जो नॉर्मल लोग थे, जो बाकी लोग थे, उसमें विश्वास जगाते थे, फेथ जगाते थे, इंस्पायर करते थे उनको। एंड इस कारण से जो भक्ति मूवमेंट था वो बहुत ज़्यादा फ्लरिश्ड होना स्टार्ट हो गया था। ओके,
एंड देखो एक अनदर इंपॉर्टेंट फैक्टर क्या है कि बहुत सारे जो लोग थे जो इस भक्ति में लीन थे, जो भगवान के मतलब बोला जाए भगवान पे टोटली समर्पित थे, ठीक है ना, भक्ति में लीन थे, एकदम पोइट्रीज गाते थे, एकदम भक्ति मूवमेंट में बढ़ चढ़ के हिस्सा ले रहे थे, ये सारे क्या थे आपके ब्राह्मणिकल क्लास को बिलोंग नहीं करते थे। ये क्या चीज़ था, हमने पहले ये चीज़ देख ली थी कि सोसाइटी में उस समय तक चार वर्णस आ चुकी थी, ठीक है। जब सोसाइटी कंस्टिट्यूट होना स्टार्ट हुई थी, जब सोसाइटी बनने लगी थी, राजा महाराजा का जो टाइम पीरियड था जब वो स्टैब्लिश होने लगा, तो जो सोसाइटी थी वो चार तरीकों से डिवाइड हो चुकी थी, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र। एंड हम ये सब जानते हैं कि जो शूद्र लोग थे उनको बहुत तरीके से प्रताड़ित किया जाता था, उनको बहुत सारे प्रिविलेजेस से हटा के रखा जाता था। एंड ये जो, अ, भक्ति मूवमेंट था ये उन्हीं का प्रोटेस्ट था जो वो प्रोटेस्ट निकाले थे, है ना, जो वो अपने हक के लिए लड़ना स्टार्ट किए, जो अपने प्रोटेस्ट निकाले थे वो अपने लिए, अपनी भगवान के लिए वो खुद से उनको पूजना चालू किए थे। कोई, अ, यज्ञ नहीं कराना है, कोई कुछ भी रिचुअल फॉलो नहीं करना है, कोई भी जो भी रिचुअल्स ब्राह्मण लोग कराते हैं हम उसे फॉलो नहीं करेंगे, क्योंकि जो लोअर क्लास के लोग थे उन्हें कुछ भी करने नहीं दिया जाता था, सब चीज़ से वंचित रखा जाता था। अपर जो तीन क्लास थे, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, वो सब चीज़ कर सकते थे, यज्ञ भी कर सकते थे, ये भी कर सकते थे, भगवान को पूज भी सकते थे, मंदिर भी जा सकते थे, लेकिन जो लोअर क्लास के लोग थे उनको कुछ करने नहीं, नहीं दिया जाता था। तो ये इस, एक तरीके से प्रोटेस्ट इन्होंने स्टार्ट किया था। तो जो ज़्यादा से ज़्यादा लोग थे आपके भक्ति मूवमेंट के, वो आपके क्या थे, लोअर क्लास से बिलोंग करते थे, ब्राह्मणिकल क्लास से बिलोंग नहीं करते थे। अब देखो नयनार्स और अलवार्स के साथ साथ एक और तरीके का ग्रुप था जो कि साउथ इंडियन भक्ति मूवमेंट में प्रेजेंट था। साउथ के टाइम में जब भक्ति मूवमेंट वहाँ से निकल रहा था, जब वो भक्ति मूवमेंट डेवलप हो रहा था, तो वहाँ पे प्रेजेंट था। एंड वो क्या था आपका सिद्धास, एक तरीके का ये भी ग्रुप है जो लोग जिसको फॉलो करते थे भक्ति मूवमेंट में, ठीक है। सिद्धास का तमिल मतलब होता है ग्रेट थिंकर और वाइज मैन, है ना, बहुत ज़्यादा सोचने वाला, बहुत बुद्धिमान आदमी। एंड इसका हिंदी में, अ, संस्कृत में मतलब होता है परफेक्ट मैन, एक परफेक्ट आदमी, ठीक है, जो कि खुद को भगवान पे समर्पित कर दिया हो, भगवान जैसा बोले वो वैसा करे, है ना, कोई, अ, क्वेश्चन नहीं करना है, भगवान जो बोल रहे हैं हम वो करें, खुद को टोटली भगवान को समर्पित कर दिया। अब ये जो देखो, ये जो सिद्धा की पोइट्री थी, ये भक्ति पोइट्री के एकदम मेन स्ट्रीम को फॉलो करती थी। भक्ति पोइट्री जिस चीज़ को फॉलो करती थी कि जो भी रिचुअल्स वगैरह होते थे, ब्राह्मणिकल रिचुअल्स, जो भी ब्राह्मण लोग रिचुअल्स कराते थे, कस्टम कराते थे, जो भी प्रथा चलती थी जिससे जो लोअर क्लास के लोगों को वंचित रखा जाता था, हटा के रखा जाता था, उनको वो सब चीज़ें करने नहीं दी जाती थी, ये सब के अगेंस्ट में भक्ति पोइट्री खड़ी हुई थी, है ना। ये सब चीज़ को पीछे करके जो भक्ति पोइट्री थी वो लोअर क्लास के लोगों के लिए वो स्टार्ट हुई थी। एंड जो सिद्धि पोइट्री, अ, सिद्धास पोइट्री थी वो भी इसी पे बेस्ड थी। वो भी जितने भी रिचुअल्स थे, प्रैक्स-, अ, प्रैक्टिसेस थे, जो भी बेकार की जो भी हिपोक्रेसी थी, है ना, रिलीजियस के नाम पे, वो सब चीज़ों को लांग करके एक
नए टर्म में भक्ति मूवमेंट के साथ वो बढ़ना स्टार्ट हो गया था। अब देखो करीबन टेंथ से ट्वेल्थ सेंचुरी में है ना, कर्नाटक में आपका वीरशैवा पोइट्स आना स्टार्ट हो गए थे, जो कि अपने जितने भी सॉन्ग्स होते थे, पोइट्स होते थे, पोइट, पोइट्रीज होते थे, वो लॉर्ड शिवा को समर्पित करते थे। ठीक है, देखो पूरी जो आपका मूवमेंट है ना वो तीन चार गॉड पे ही बेस्ड है, शिव भगवान, विष्णु भगवान, कृष्ण भगवान एंड गॉडेस, जो भी गॉडेस है, शक्ति रूपी जो भी देवी है उसी पे बेस्ड है। तो फिर से कर्नाटक में जैसे जैसे भक्ति मूवमेंट फ्लरिश होना स्टार्ट हुआ, डेवलप होना स्टार्ट हुआ, साउथ से निकल के कर्नाटक तक पहुंचा, तो एक नए तरीके के जो ग्रुप थे वो उभरना चालू हो गए, वैष्णवा पोइट्स। ठीक है, ये भी जो लोग थे ये भगवान शिव को फॉलो करते थे, भगवान शिव को पूजते थे। इनमें से जो चार ग्रेटेस्ट पोइट्स हैं जो स्टार्टिंग स्टार्टिंग में उभरे थे बहुत ज़्यादा, वो कौन से? बसावना, ठीक है, Devara Dasimayya and Akka Mahadevi and the Allama Prabhu. ठीक है, अक्का महादेवी के बारे में हम जानेंगे इसी चैप्टर में और बाद में। ठीक है, तो ये चार पोइट्स थे जो उभरे थे उस समय, वैष्णवा पोइट्स। ठीक है, इन्होंने बहुत सारे जो वकनास थे उसको कंपोज किया। देखो वकनास क्या है, एक तरीके का बोला जाए तो सेंटेंस जो भी होता है ना, जो श्लोक होता है, है ना, मंत्र, श्लोक मंत्र बोल सकते हो उसको। तो ये लोग इसको कंपोज करते थे, शॉर्ट फ्री वर्सेस कंपोज करते थे, जिसमें ये अपनी इंटरपर्सनल एक्सपीरियंस शामिल करते थे। जिस तरीके से जो अपनी अंदर की बातें हैं ना, हम अंदर में जो फीलिंग शेयर करना चाहते हैं, भगवान के साथ जो फीलिंग शेयर करना चाहते हैं, जो हम लोगों को बताना चाहते हैं, जो इंटरपर्सनल थिंकिंग है, जो इंटरपर्सनल फीलिंग है, वो सारी चीज़ें ये इसमें लाते थे। एंड जो भी क्रिटिसिज्म एंड देखो जितने भी सोसाइटी के जो रिचुअल्स थे, हिपोक्रेसी थी रिलीजियस के नाम पे, वो सब चीज़ों को की ये आलोचना करते थे, ये जो वैष्णवा पोइट्स थे, ठीक है, सब चीज़ की आलोचना करते थे। पूरी जो पोइट्रीज थी ना, जिसमें जितने लोग आए वो सब यही करते थे, ठीक है, जितने भी रिचुअल्स होता था बड़े रिच लोगों का, ब्राह्मणिकल लोगों का, उनकी आलोचना करते थे एंड ये अपना ही रूल बना करके, अपना ही एक वे फॉलो करके वो चलते थे। ठीक है, ये सारी चीज़ें हो रही थी। अब देखो लेटर चैप्टर में, आगे चैप्टर में हम अक्का महादेवी का एक वकाना को देखेंगे, उसको समझेंगे, उसको एनालिसिस करेंगे। नाउ यहाँ पे एक्टिविटी टू है, जहाँ पे क्वेश्चन है what are the main streams of bhakti poetry of South India, where what are the special features of the this form of poetry. तो मेन पोइट्रीज क्या क्या, तो इसकी जो मेन स्ट्रीम है, इसका जो मेन रीज़न है जिसके कारण ये फ्लरिश होना स्टार्ट हुआ था, जिसके लिए फ्लरिश होना स्टार्ट हुआ था, वो क्या चीज़ था आपका? नयनमार्स लोग, अलवार्स लोग एंड द सिद्धास लोग। इनका जो ग्रुप था ये जो फॉलो करते थे अपने शैविज्म को, वैष्णविज्म को एंड सिद्धास लोग जो फॉलो करते थे अपना ग्रुप को, यही सारी जो चीज़ें थी ये मेन स्ट्रीम थे आपके भक्ति पोइट्री ऑफ साउथ इंडिया। इसी से जो भक्ति पोइट्री फ्लरिश होना स्टार्ट हुई थी साउथ इंडिया में। एंड ये सारे लोग क्या थे, ये जितने भी ग्रुप थे ये अपना पर्सनल एक्सपीरियंस बताते थे, पर्सनल फीलिंग शेयर करते थे अपने भगवान के लिए, अपने लॉर्ड के लिए, अपने लॉर्ड के लिए। एंड जो भी रिचुअल्स होते थे सोसाइटी के, ब्राह्मणिकल रिचुअल्स होते थे, जो भी कस्टम्स थे, ये उसको क्रिटिसाइज करते थे, उसकी आलोचना करते थे। एंड यही सारी जो चीज़ें थी ये मेन स्ट्रीम था आपका भक्ति पोइट्री ऑफ साउथ इंडिया। इसी पे पूरी भक्ति पोइट्री बेस्ड थी, जो बोलते हैं ना नींव यही था। ओके, नाउ अब देखो, apart from South Indian bhakti poetries there were many contributors to bhakti poetry from rest of India. South India में जिस तरीके से भक्ति पोइट्स उभर रहे थे, डेवलप हो रहे थे, निकल रहे थे नए नए, और जो इंडिया का रीज़न था अलग से, क्योंकि भक्ति मूवमेंट एक पैन इंडिया मूवमेंट बन चुका था। तो जिस तरीके से साउथ इंडिया में भक्ति पोइट्स निकल रहे थे, धीरे धीरे क्या है, बाकी जो रेस्ट ऑफ द इंडिया था वहाँ से भी बहुत सारे पोइट्स निकलना स्टार्ट हुए। उन्होंने भी बहुत सारा कंट्रीब्यूशन दिया भक्ति मूवमेंट में, भक्ति पोइट्री में। वो भी बहुत सारे पोइट्रीज निकाले, बहुत सारे पोइट्रीज को डेवलप किया, फ्लरिश करवाया, जिसमें से कौन कौन है, एक है लाल दिद जो कि कश्मीरी पोइट है फोर्टीन सेंचुरी के, ये एक वुमेन है एंड ये डिवोटी है शिव भगवान की, ठीक है, शिव भगवान के भक्त हैं। दूसरा क्या है, गुरु अर्जन। गुरु अर्जन कौन है, आपके सिख के पांचवें गुरु, ठीक है, सिख के दस गुरु थे, गुरु अर्जन सिख के पांचवें गुरु है। ये पूरा लिस्ट है यहाँ पे, ठीक है। तो जो गुरु अर्जन थे वो सिख के पांचवें गुरु थे एंड उन्होंने भी अपना बहुत कंट्रीब्यूशन दिया है भक्ति मूवमेंट में। जो उनकी बुक थी आदि ग्रंथ, जो कि सिख की सैक्रेड बुक है, पवित्र बुक है, जैसे हमारा भगवत गीता है वैसे सिख की है, ठीक है, आदि ग्रंथ। तो इसमें बहुत सारे हिम्स को, बहुत सारी पोइट्रीज को उन्होंने कंपोज किया था। 1604 में ये बना था, इसका एडिशन किया गया था। इसका जो सेकंड एडिशन आया था वो गुरु गोबिंद सिंह के द्वारा आया था 1708 में, जिसमें और अलग से 115 हिम्स, 115 संगीत को ऐड किया गया था उनके फादर के द्वारा, गुरु तेग बहादुर, ठीक है। अब देखो थर्ड कौन है, थर्ड जो सूफी पोइट्स थे, ठीक है, जिन्होंने पंजाबी में, सिंधी में, कश्मीरी में, एंड जो फोर्थ कौन थे, हिंदी पोइट्स थे, तुलसीदास, सूरदास, कबीरदास, MEERABAI, इनका भी बहुत योगदान था, बहुत कंट्रीब्यूशन था आपका भक्ति मूवमेंट में, भक्ति पोइट्रीज में, ठीक है। एंड जो नेक्स्ट चीज़ क्या है वो क्या थे, गुरु नानक, ठीक है, जो गुरु नानक जी थे 1469 से 1539 का इनका टाइम पीरियड था, जिन्होंने सिखिज्म को फॉलो किया। इन्होंने भी अपना बहुत सारा योगदान दिया था अप, आ, भक्ति पोइट्री में, ठीक है। इन्होंने बहुत सारे पोएम्स को कंपोज किया जो कि क्या दिखाता था, फॉर्मलेस गॉड की पूजा, ठीक है। देखो दो तरह की पूजा होती थी, एक तो जिसको हम मूर्ति बना करके उसकी पूजा करते थे, एक जो पूजा थी जो मेन गॉड था, जिन्होंने पूरी संसार बनाया, जिन्होंने हमें बनाया, हर चीज़ बनाया, उसकी पूजा करना, अपने मन से पूजा करना, तो इसको उन्होंने बहुत बढ़ावा दिया। एंड जो भी सुपरस्टिशियस प्रैक्टिसेस होते थे जो कि रिलीजियस के नाम पे किया जाता था, कस्टम्स वगैरह जो भी प्रथाएं होती थी, उसको बहुत ज़्यादा क्रिटिसाइज़ किया। देखो यहाँ पे जिस तरीके से सिद्धास थे, तमिल के जो सिद्धास ग्रुप थे, उसी तरीके से नॉर्थ इंडियन योगीज भी थे। ये भी एक और ग्रुप है जिसको नाथ पंथीज भी बोला जाता है। इनका मोस्ट सिग्निफिकेंट कलेक्शन क्या है नाथ पंथीज का, कि ये जो गोरखनाथ देव थे, ठीक है, गोरखनाथ भगवान, जिन्होंने नाथ पंथीज को फॉलो किया, सॉरी नाथ पंथीज को बनाया, इनको ओरिजिनेटर बोला जाता है नाथ पंथीज का। इन्होंने ही नाथ पंथीज ग्रुप को ओरिजिन किया था, इनको बनाया था, ठीक है। तो ये इनकी पूजा करते थे एंड ये इनके लिए भी बहुत सारी पोइट्रीज, मतलब भक्ति पोइट्री में इनका भी बहुत योगदान रहा है, ठीक है।
नाउ अब देखते हैं कि इस चैप्टर में, ठीक है, इस यूनिट में हम MEERABAI के बारे में पढ़ते हैं। ठीक है, MEERABAI जिनका जो भजन था जिसको सब जानते हैं, एक राजपूत प्रिंसेस थी जो कि क्या बन गई थी, कृष्ण भगवान की दासी बन गई थी। ये अपने से ही खुद को कृष्ण भगवान की दासी बना ली थी एंड बस उनको एज अ हस्बैंड मान करके वो पूरा भजन, पूरा भजन, पूरी भक्ति पोइट्री में लीन हो गई थी। ठीक है, इन्होंने बहुत सारी पोइट्रीज बनाई, बहुत सारी पोइट्रीज कंपोज की, बहुत सारे इन्होंने संगीत गाए, बहुत सारे इन्होंने भजन गाए सिर्फ अपने भगवान कृष्ण के लिए। ठीक है, बोला जाता है कि इन्होंने अपनी ज़िंदगी की बाकी का जो टाइम था वो द्वारका में गुजरा, गुजारा, गुजरात में। एंड बहुत सारी जो इनकी पोइट्रीज थी उसमें गुजराती झलक दिखता था। ठीक है, एंड इनका जो नॉर्मली ये किससे ज़्यादा लिंक थी, अपने राजस्थानी कल्चर से लिंक थी, क्योंकि ये राजस्थान से बिलोंग करती थी तो ये राजस्थानी कल्चर से लिंक थी एंड हिंदी से बहुत हद तक ये जुड़ी हुई थी। हालांकि इसके बहुत सारे जो पोइट्रीज वगैरह थे उसमें गुजराती झलक भी दिखती थी।
नाउ अब देखो, ये जो बंगाली भक्ति पोइट्री थी ये एक्चुअली एक संस्कृत पोएट जयदेव के द्वारा स्टार्ट किया गया था। ठीक है, जयदेव जो थे ये एक संस्कृत पोएट थे, इन्होंने गीत गोविंदा लिखा था जिसमें कृष्णा एंड राधा के लव के बारे में बताया गया था। इसके बाद चैतन्य महाप्रभु आए 1486 से लेकर के 1533 तक का इनका जो टाइम पीरियड था, इन्होंने बहुत सारे बंगाली कीर्तन को डेवलप किया। इट मीन्स जो एक नया फेज़ निकाला बंगाली कीर्तन का। पहले पोइट्रीज होती थी, सॉन्ग्स होते थे, भजन होते थे, अब बंगाली कीर्तन का एक नया फेज़ इन्होंने निकाला था। ठीक है, उसके बाद द बॉल्स आए, BAUL GAAN, ये बंगाल के यूनिक थे। मतलब देखो ये क्या थे, ये ना जो BAUL GAAN थे ये क्रिटिसाइज करते थे वो सारी चीज़ों को, जो भी जो, अ, टॉप क्लास के जो लोग थे ना सोसाइटी के, ब्राह्मण क्षत्रिय, इनका जो भी रिचुअल्स था, कस्टम्स था, ये इनको बहुत ज़्यादा क्रिटिसाइज करते थे। एंड ये हिंदू भक्ति, सूफी भक्ति, ये दोनों को लेके चलते थे, दोनों की पोइट्रीज में ये लीन रहते थे। एंड इनका अलग ही होता था वर्शिप करने का तरीका, गाना गाने के थ्रू ये सिंगिंग करके वर्शिप करते थे, अपनी भक्ति शो करते थे। ओके, नाउ अब देखो सेकेंड सेंचुरी में, सेकेंड सेंचुरी सीई और एडी बोल सकते हो, बीसी के बाद जब सेकेंड सेंचुरी आई तब क्या हमें दो संस्कृत पोएट मिले बहुत बड़े। ठीक है, पहला कौन सा है, अश्वघोष। अश्वघोष ये जो संस्कृत पोएट था ये एक्चुअली कुषाण रूलर, जो कुषाण रूलर था कनिष्क, सॉरी जो कनिष्क रूलर था कुषाण डायनेस्टी का, ये उसका पोएट था, उसके दरबार का ये कोर्ट पोएट था। ठीक है, एंड जो इनका रिलीजन था, ये कनिष्क रूलर का जो रिलीजन था वो बुद्धिज्म था। अश्वघोषा ने बुद्ध चरिता लिखा, ये इसके लिए बहुत फेमस है। अश्वघोषा ने बुद्ध चरिता लिखा जिसमें उन्होंने बुद्ध भगवान की बायोग्राफी के बारे में बताया in the form of lyric narrative. ठीक है, महाकाव्य, महाकाव्य के तरीके से उसको दर्शाया।
इसी के साथ साथ मत्रकेटा, मत्रकेटा एक और फेमस पोएट, अ, बोल सकते हो सेकेंड सेंचुरी का। इन्होंने बहुत सारे संस्कृत हैम्स लिखे बुद्धा पे, बुद्ध भगवान पे। एक्चुअली ये जब पै-, जब इनका जन्म हुआ था तब ये हिंदू थे, बट इन्होंने अपना धर्म चेंज करके क्या कर लिया था, बुद्धिज्म कर लिया था। फिर देखो सेवन सेंचुरी में चाइनीज पिलग्रिम भी आए, शी जिंग, ठीक है। इन्होंने भी बहुत सारे जो मत्रकेटा थी, इनकी जो भी हिम्स थी, इन्होंने बहुत सारा उनके हिम्स को बताया, उनके हिम्स को समझा, उनके हिम्स को आगे बढ़ाया, ठीक है। फिर सेवन सेंचुरी में शांति देवा है, उन्होंने भी बहुत सारे प्रेयर्स बुद्ध भगवान पे निकाले, बहुत सारे प्रेयर्स बुद्ध भगवान के लिए आए। जो उनकी जो, अ, डिग्री थी, इनलाइटमेंट थी भगवान के लिए, ठीक है, जो उनकी ज्ञान था उस चीज़ को दिखाने के लिए एंड अपना डेडिकेशन शो करने के लिए बुद्धिस्ट पाथ पे, वो जिस पाथ पे चल रहे थे, बुद्धिस्ट को फॉलो कर रहे थे, बुद्धिज़्म को फॉलो करते, उस चीज़ को दिखाने के लिए उन्होंने बहुत सारे पोएम्स निकाले, बहुत सारे, हम्म, प्रेयर्स निकाले, ओके। फिर देखो जो जैन पोइट्री थी हिंदी एंड गुजराती में, ये भी एग्जिस्ट करती थी उस समय। इसके जो बहुत ही फेमस पोइट्री थी वो थी भक्तामरा स्तोत्रा, ठीक है, मानातुंगा की, जिनका जो डेट है मतलब ये करीबन थर्ड सेंचुरी से लेकर के लेट नाइन्थ सेंचुरी के बीच में ये फ्लरिश्ड हुई थी। और भी बहुत सारे जैन ऑथर्स थे जो philosophical work and devotional poem दोनों कंपोज करते थे। इट मीन सोसाइटी के लिए जो थिंकिंग होती है वो भी देते थे एंड जो डिवोशनल पोएम्स थी वो भी देते थे। एक बहुत ही लार्ज नंबर ऑफ जो जैन पोएम्स थे वो अपने ऑर्नेट वर्सेस के लिए जाने जाते थे। अब देखो ये जो ऑर्नेट वर्सेस क्या होता है, अगर आप हिंदी में देखोगे तो एटलीस्ट क्लास नाइन्थ या टेंथ की हिंदी में अलंकार एक चैप्टर होता है, ठीक है, जहाँ पे हम शब्दों में अलंकार डालते हैं उसे और सुंदर करते हैं, ठीक है। एक्चुअली जो शब्द होते हैं, जो हमारे वर्ड्स होते हैं, उसको सजाने के लिए अलंकार का यूज़ किया जाता है। तो जो इस तरीके की जो पोएम्स होते थे, अलंकृत जो लाइनें होती थी जिसे हम शब्दों से खूबसूरत बनाते थे, ठीक है, तो उस तरीके की पोएट्रीज बहुत सारे जैन पोएट्रीज लिखते थे, जैन पोएट्स लिखते थे, ठीक है। अब देखो जो religious poetry थी वो भी कॉमन थी और भी अदर पार्ट्स में, क्योंकि भक्ति मूवमेंट उस समय फ्लरिश्ड हो रहा था एंड बहुत सारे पार्ट से, बहुत सारे रीजन से इसके जो फॉलोअर्स है वो निकल रहे थे। तो जो अदर पार्ट था कंट्री का, all over the Indian subcontinent के और भी जो रीजन्स थे, वहाँ पे जो religious poetry थी ये कॉमन हो चुकी थी, ये निकलना चालू हो गई थी, ओके।
सो गाइज यहाँ पे इस चैप्टर के फर्स्ट पार्ट का एक्सप्लेनेशन ख़त्म होता है।
अगर आपको वीडियो का एक्सप्लेनेशन अच्छा लगा तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करें। ऐसे ही IGNOU से और रिलेटेड वीडियोस के लिए आप सब्सक्राइब करें एंड शेयर भी कर सकते हो। आप मुझे इंस्टाग्राम पे भी डीएम कर सकते हो और क्वेरीज के लिए, एंड आप मुझे कमेंट सेक्शन में भी कमेंट कर सकते हो। तो थैंक यू गाइस।